Hello everyone, welcome to studytime with new informative video. UPSSSC ने आज एक Official Notice जारी किया है और इसमें एक परीक्षा परिणाम की घोषणा कर दी है। ये जो परीक्षा परिणाम है ये जारी कर दिया है और जो Official Notice है ये देखिए, काफ़ी लंबे समय से विद्यार्थी इंतजार कर रहे हैं इन परीक्षा परिणामों का कि UPSSSC कब अपना जो काम है सुचारू रूप से अच्छे से जो है करना चालू करेगा और जितने भी पेंडिंग रिजल्ट हैं वो जल्दी जल्दी जारी करे। तो आज जो आशुलिपिक का रिजल्ट है वो जारी कर दिया है और ये देखिए सारा इसमें विवरण दिया गया है और 2 July 2021 यानी कि आज का ये नोटिस है और जो भी विद्यार्थी इंतजार कर रहे थे आशुलिपिक के रिजल्ट का तो ये जारी कर दिया गया है। और अगर बात करें कि कट ऑफ कितनी गई है तो जो अनारक्षित की कट ऑफ है, अंतिम चयनित अभ्यर्थी के कुल जो प्राप्तांक हैं वो छिहत्तर पॉइंट पाँच जीरो हैं, ठीक है, 76.50 हैं। और अंतिम चयनित अभ्यर्थी की लिखित परीक्षा के जो प्राप्तांक हैं 32.50 हैं और अंतिम चयन अभ्यर्थी की जन्मतिथि वगैरह दी गई है। और वही चीज़ आगे अनुसूचित जाति की कट ऑफ तो 59 गई है और अनुसूचित जनजाति की कट ऑफ 63.50 गई है और अन्य पिछड़ा ओबीसी की 73 गई हुई है। तो ये यहाँ पर कट ऑफ दी गई है। तो आप लोग जो भी इस भर्ती परीक्षा का इंतजार कर रहे थे रिजल्ट का, तो रिजल्ट जारी हो गया है। ऑफिशियल साइट पर जाकर आप जो अपना रिजल्ट है वो देख सकते हैं। और बात करें कि अब अगला जो रिजल्ट है वो किस परीक्षा का होगा, और जल्दी UPSSSC जो है वो एक और रिजल्ट आपको देखने को मिल जाएगा UPSSSC का। आपने देखा होगा कि जो UPSSSC है वो 15-20 दिन के अंतराल पे एक एक रिजल्ट जारी कर रहा है, क्योंकि इसने इतनी परीक्षाएं करवाई हैं और एकदम बैठ गया है रिजल्ट लेके और जारी नहीं करे। 2016 से लेके अभी तक की परीक्षाएं जो हैं बस पेंडिंग है, रिजल्ट पेंडिंग है, सब कुछ हो गया है, फिर भी पता नहीं किस चीज़ का इंतजार था इन्हें रिजल्ट जारी करने के लिए, कि शुभ मुहूर्त का इंतजार कर रहे थे और अब वो शुभ मुहूर्त आ गया है तो जो रिजल्ट है वो जारी होने लगे हैं। तो अगला जो रिजल्ट है वो आपको 15 से 20 दिन के अंदर देखने को मिल जाएगा। ये मंडी परिषद का भी हो सकता है, आगे जो लोअर टू है उसका भी हो सकता है। तो जैसे ही इस संबंध में कोई अपडेट मिलती है कि किस चीज़ का जो परिणाम है वो जारी किया जाएगा, तो आपको जो सूचना है हमारे चैनल के माध्यम से प्रदान कर दी जाएगी। सो thank you, मिलते हैं नई इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि सरकारी नौकरी से संबंधित सभी अपडेट इस चैनल पर समय-समय पर मिलती रहती है। Thank you.